स्टूडेंट यहाँ दो सेंटेंस है, पहला है he stopped to say hi to me और दूसरा यहाँ पर he stopped saying hi to me. Student जब टू से का यूज कब होता है और सेइंग का यूज कब होता है ये आपको पता होना चाहिए। टू से का मतलब है कि एक्शन अभी होने वाला है, पर्पस को बताया जाता है। सेइंग का मतलब एक्शन पहले से चला आ रहा था, ठीक है ना, अब वो वो पर्पस को, ये कंप्लीट एक्शन को बताता है सेइंग, और ये एक्शन जो अभी होने वाला है, तो यहाँ पर होने वाला है मतलब हाई कहने का काम यहाँ होने वाला है, इसलिए स्टॉप का मीनिंग निकलेगा ही स्टॉप्ड, वो रुक गया, टू से कहने के लिए हाई टू मी, वो मुझे हाई कहने के लिए रुक गया। और यहाँ सेइंग का मतलब तो पहले से ही हाई कहता था, इसलिए अब यहाँ स्टॉप का मतलब हो गया बंद कर दिया। ही स्टॉप्ड सेइंग, उसने बंद कर दिया, सेइंग मतलब कहना, हाई टू मी, उसने मुझे हाई कहना बंद कर दिया, ठीक है। तो ये इसका यहाँ पर मीनिंग है। Thank you very much student, अगर पसंद आया होगा तो लाइक।